अगर आपका भी नौवां मंथ लग गया है तो आप बिल्कुल ही सही वीडियो पे आई हैं। फ्रेंड्स, नाइन मंथ में कुछ महिलाएं ऐसी गलतियां कर जाती हैं जिससे कि उनको समय से लेबर पेन नहीं आते हैं और डॉक्टरों का क्या है, डॉक्टर को तो बहाना चाहिए कि सी सेक्शन डिलीवरी करें। बट मैं सारे डॉक्टर की बात नहीं कर रही हूँ क्योंकि मैं भी एक डॉक्टर हूँ, तो मैं सारे ऐसे डॉक्टरों की बात नहीं कर रही हूँ। कुछ डॉक्टर ऐसे हैं जो कि पैसे के लालच में सी सेक्शन डिलीवरी कर देते हैं। तो आपको नाइन मंथ में कौन कौन सी गलतियां नहीं करनी है, इन गलतियों से आपको बिल्कुल ही बचना है जिससे कि आपका समय से लेबर पेन आए, समय से डिलीवरी आपकी हो जाए। तो कौन कौन सी गलतियां हैं चलिए जानते हैं। नमस्कार फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं गोल्डन लाइट चैनल, मैं हूं पूजा, आपका अपने यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत करती हूं। फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा और लाइक और जो भी आपकी क्वेरी है कमेंट भी ज़रूर करिएगा। सबसे पहले तो मैं आपको ये बताती हूँ कि फ्रेंड्स, आपको जो आपकी डॉक्टर ने आपको ईडीडी डेट दिया है उसी ईडीडी डेट तक आपको इंतज़ार करना है। उसके बाद आपको एक दिन भी अधिक नहीं इंतज़ार करना है। इसके अलावा आपको अपने अल्ट्रासाउंड के ईडीडी डेट को लेके नहीं चलना है। देखिए, जब जब हर महीने आप अल्ट्रासाउंड करवाएंगी तो हर मंथ आपका अल्ट्रासाउंड चेंज होता रहता है। अल्ट्रासाउंड में जो ईडीडी होता है ना, वो चेंज होता रहता है। तो जो आपको डॉक्टर ने आपके पीरियड से जोड़ के बताया है, पीरियड के जिस दिन आपका पीरियड आया है उस हिसाब से डॉक्टर आपको जोड़ के बता देती है एक डेट कि आपका इस डेट पे इस दिन आपका डिलीवरी हो जाएगा, इसी दिन आपका डिलीवरी हो जाना चाहिए, इससे अधिक नहीं जाना चाहिए। उतने ही दिन तक आपको इंतज़ार करना चाहिए, इससे आपको ज़्यादा नहीं इंतज़ार करना चाहिए। सबसे पहले महिलाएं क्या गलती हैं, क्या गलती करती हैं? सबसे पहला गलती करती हैं अपने अपने वज़न को बढ़ा लेती हैं। सबसे पहली बात तो अगर आपका वज़न नाइन मंथ में अगर आप आ गई हैं, अगर आपका वज़न बढ़ गया है ज़रूरत से ज़्यादा, तो उस वज़न को आपको कंट्रोल करना है। अभी से कंट्रोल करना आप स्टार्ट कर दें। क्यों स्टार्ट कर दें? क्योंकि अगर आपका वज़न हाई रहेगा, आपका वज़न जल ज़्यादा रहेगा तो ना तो आपका शिशु हेड डाउन पोजीशन में आएगा, ना ही आपकी नॉर्मल डिलीवरी हो पाएगी। तो अपने वज़न पे कंट्रोल करना आप शुरू कर दें। इसके लिए आपको करना क्या है, इसके लिए आपको ज़्यादा तली भुनी चीज़ों का सेवन नहीं करना है, मिर्च मसालेदार खाने नहीं खाने हैं। इसके अलावा आपको ठंडे पानी बिल्कुल भी नहीं पीने चाहिए। और आपको करना क्या है, आपको करना ये है कि आप लिक्विड ज़्यादा से ज़्यादा लें। लिक्विड ज़्यादा से ज़्यादा लेंगी तो इससे आपके शिशु को की ग्रोथ होगी, आपका वज़न थोड़ा कम हो जाएगा। क्योंकि लिक्विड ज़्यादा लेंगी तो लिक्विड फॉर्म में कोई भी चीज़ जैसे जूस हो गया, सूप हो गया, इसके अलावा पानी हो गया, इन सारी चीज़ को और डाइट में हो गया जो है सब्जियां हो गई, फल हो गए, हरी पत्तेदार सब्जियां हो गई, उसमें तेल मसाले थोड़ा कम डाल के आप उसको ले लीजिए। इससे आपकी जो है वज़न भी कंट्रोल रहेगी और आपके शिशु की हेल्थ भी अच्छी रहेगी। इसके बाद अगर आपका वज़न कम है या फिर आपके शिशु का वज़न कम है, तो अगर आपके शिशु का वज़न कम है तो सबसे पहले तो आपका शिशु हेड डाउन पोजीशन में आएगा ही नहीं। इसके बाद जब हेड डाउन पोजीशन में नहीं आएगा तो वो आपके सर्विक्स पे दबाव नहीं बना पाएगा, जिससे कि नॉर्मल डिलीवरी की प्रक्रिया जो होती है वो पूरी नहीं हो पाएगी। इस वजह से भी आपको लेबर पेन आने में देर हो जाता है। अपने शिशु के वज़न बढ़ाने के लिए आप ड्राई फ्रूट, दूध, दूध में जैसे कि आपका वज़न ज़्यादा है, आपके शिशु का वज़न कम है या फिर आपका भी वज़न कम है, तो आप जो है मलाई वाला दूध ना लेके टोन मिल्क लीजिए और दू उस दूध में आप थोड़ा सा हो सके ड्राई फ्रूट मिक्स कर लीजिए या फिर ड्राई फ्रूट ले लीजिए या फिर प्रोटीन पाउडर ले लीजिए जो डॉक्टर ने आपके आपको रिकमेंड दिया है। तो ये सारी चीज़ अगर लेंगी तो आपके शिशु का वज़न अच्छा हो जाएगा। अगर नाइन मंथ में आ गई है तो इस चीज़ को भी आपको ख्याल करना बहुत ज़रूरी है। इसके बाद अगर आपको एमनियोटिक फ्लूइड की कमी हो जाएगी तो भी आपको लेबर पेन नहीं आएगा। तो इसके लिए आपको पानी का और लिक्विड का इंटेक ज़्यादा मात्रा में करना चाहिए। पानी का और लिक्विड का इंटेक जितना करेंगी उतना ही आपके शिशु को ही फ़ायदा होगा। इसके अलावा आपको स्ट्रेस नहीं पालने हैं। सबसे बड़ी बात है कि अगर आप नाइन मंथ में आ गई हैं, अगर स्ट्रेस में रहती हैं किसी भी कारणवश, ए टू जेड कोई भी कारण हो, आपके हस्बैंड की समस्या हो, आपकी समस्या हो, आपके घर वालों की समस्या हो, या फिर डिलीवरी को लेकर ही अगर आपके मन में तरह तरह के विचार आते हैं कि अरे मेरा लेबर पेन कैसे आएगा, कितना पेन होगा, मैं कैसे इसको कर पाऊँगी, तो आप इस समय सारे टेंशन को एक साइड रख दीजिए। क्यों टेंशन लेती हैं? टेंशन लेंगी तो आपके शिशु को ही जो है नुकसान होगा। आपको जो होगा सो होगा, लेकिन आपके शिशु को काफ़ी नुकसान होगा और नॉर्मल डिलीवरी होने में भी काफ़ी समस्या होती है। तो मेरी रिक्वेस्ट आपसे यही है कि आपको टेंशन पाल के नहीं बैठना चाहिए। जहाँ टेंशन पालेंगी वहाँ आपको परेशानी होने लगेगी। आपको टेंशन नहीं रखने हैं। इसके अलावा आपको अपने हीमोग्लोबिन को ठीक करने हैं। देखिए फ्रेंड्स, हीमोग्लोबिन ऐसी चीज़ है, अगर आप अल्ट्रासाउंड करवाने जाएंगी तो ये आपको डॉक्टर बता देगा कि आपकी हीमोग्लोबिन कितनी है, यानी कि ब्लड की मात्रा कितनी है। तो अगर आपके अंदर ब्लड की कमी है तो भी आप लेबर पेन आने में काफ़ी दिक्कतें होंगी। इसके बाद अगर आपके शिशु की पोजीशन, देखिए फ्रेंड्स, शिशु की पोजीशन पे भी काफ़ी निर्भर करता है कि आपका डिलीवरी नॉर्मल होगी या सीजर होगा। अगर शिशु का पोजीशन आपका आड़ा, तिरछा, ट्रांसपेरेंट या फिर पैर नीचे सिर ऊपर है तो भी आपको नॉर्मल डिलीवरी होने में काफ़ी दिक्कत होगी और लेबर पेन तो आएगा ही नहीं इस कंडीशन में अगर शिशु रहेगा तो। तो इसमें क्या करना है, अगर आप नाइन मंथ में डॉक्टर के पास जाएंगी तो डॉक्टर आपको एक अल्ट्रासाउंड करके आपको बता देंगे कि आपका शिशु किस पोजीशन में है, तो आपको उसी समय पता चल जाएगा कि आपको नॉर्मल डिलीवरी होगी या सिजेरियन डिलीवरी होगी। इसके अलावा देखिए फ्रेंड्स, एक बात मैं और आपको बताती हूँ, हर वीडियो में मैं बताती हूँ कि आपको एक्टिव रहना है। अगर आप एक्टिव रहती हैं तो इससे आपके पेल्विस एरिया की मसल्स जो है लचीली होती है और आपको नॉर्मल डिलीवरी होने में काफ़ी समस्या नहीं होती है, काफ़ी अच्छे से हो जाती है। जो महिलाएं अपने आप को ये समझती हैं कि अरे मैं बीमार हूँ, बीमार जैसे अपने आप को बना लेती हैं, तो उनको तो लेबर पेन आते ही नहीं है, सीजर ही होती है उनकी। तो आप थोड़ा एक्टिव रहें, ये अलग की बात है, ये अलग बात हो जाती है कि डॉक्टर ने आपको, आपकी pregnancy कॉम्प्लिकेशन है pregnancy में, तो डॉक्टर ने आपको बेड रेस्ट दिया है, तो उस समय तो जो डॉक्टर बोलता है वही आप करिए जो आपकी डॉक्टर बोल रही हैं। बट अगर आपकी pregnancy हेल्दी है तो आपको ज़्यादा रेस्ट नहीं करना चाहिए, बीमार ज़्यादा नहीं रहना चाहिए, अपने आप को एक्टिव रखना चाहिए। तो फ्रेंड्स ये कुछ रीज़न होते हैं जो कि लेबर पेन आने में काफ़ी समस्या होती है, काफ़ी देर हो जाती है। तो इन चीज़ को अगर आप ख्याल करती हैं तो आपका समय से लेबर पेन आएगा, समय से डिलीवरी होगी और कोई दिक्कत नहीं होगी आपको। देखिए फ्रेंड्स, ये जो pregnancy है, pregnancy काफ़ी इंजॉय करने वाली चीज़ है। नाइन मंथ की तो बात होती है, नाइन मंथ आप हंसी खुशी से रहिए ताकि आपको अच्छे से डिलीवरी हो जाए। आई होप कि वीडियो अच्छा लगा होगा, तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कमेंट जरूर करें। Bye bye.